तो आज मैं आपको all new 2019 बजाज क्यूट का रिव्यू देने जा रहा हूं यह नई केटगरी की वहिकल है जिसे प्वाट्री साइकल कहा गया है यह ना तो कार में फिट होती है और ना तो बाइक की केटगरी में फिट होती है इसमें फोर वील्स आते हैं और इसके कुछ नॉम् करने होते हैं जो गौर्मेंट ने बनाए हैं आए देखते हैं क्या-क्या फीचर मिलते हैं और कैसी है गाड़ी सो यह आगे का लुक इसमोग फिनिशिंग में हैड लाइट्स हैं और नीचे के इंडिकेटर और आगे बजाज क्यूट की बैजिंग है यह एड लाइट्स और इसे आप खोल के आगे का बूट एक्सेस कर सकते हैं भी मैं दिखाता हूँ आपको और सिंगल इसमें वाइपर प्रोवाइड कर गया है से एंजी की स्टिकरिंग और क्यू यहां पर लिखा गया है और उपर की रूफ की डिजाइनिंग आप देख सकते हैं और यह आगे का इसकी डिजाइन काफी साही लग रही है वैसे पोस्ट को देखते हुए इंडिकेटर्स है साइड के और यह रियर व्यू मिरर्स और यह है लोर नॉब्स और यहां से आप ब्लॉक कर सकते हैं कार को और यह है साइड का लुक गाड़ी का और यहां से आप सी एंजी फिल करेंगे गाड़ी में यह तिफ सी एंजी से ही चलती है और यह है पीछे का लुक और यह है पीछे की क्वाड शेवड में LED निया स्वरी बल्प टेल लाइट है यह बैक लाइट है और यह इंडिकेटर और यह ब्रेक लाइट और यह पीछे का लुक यहां से आप एंजन एक्सेस कर तकते हों भी मैं आपको दिखाता हूं यहां पे बजाज क्यूट की बाड़ी में और यह पीछे के प्रेसेंजर साइड दोर यहां तो यह बैठा हूं तो यह और टो रिक्षा वगरा से तो काफी कमफर्टेबल है और इसमें दोर्स भी हैं सो आप सेफ रहेंगे लेग रूम अगरा ठीक ठाक है अब कॉस्ट को मद्दे रखते हुए यह कार काफी सही है वैसे और रिक्षा से आप कंपेर करें तो लेग रूम अगरा भी सही है और है रूम थोड़ा कम है सिक्स फूट पी आपको स्लाइड डाउन विंडोज है और यह दोर लॉक का मेकैनिजम है और हैंड ब्रेक इसमें यहां पर प्रवाइड करा गया है और यह आगे की ड्राइबर सीट को हैड्रेस नहीं दिया गया है और यह आगे के पैडल्स और गईज यह टू स्पोक की स्टेरिंग वील क् और यहां पर दो लॉक के बल गलव बॉक्स है इधर लेफ्ट और राइट पर यह इसका इंस्टूमेंट क्लस्टर देख लिए अपर इसमें एन लॉग में स्पीडो मीटर है डिजिटल में आपको फ्यूल गोज क्लॉक और डिस्टेंस टू एम्टी ट्रिप मेटर और तेल लाइट है और इसमें सिर्फ ड्राइबर साइट संशेट प्रोवाइड करा गया है पैसेंजर में कोई संशेट नहीं और यहां से आप थोड़ी एर पास होती है तो वह यहां से आपको लग जाएगी और यह गाई इसका द्लोब बॉक्स द्लॉकिबल है और यहां आप मैनुवल वगएरा रख सकते है गाड़ी का और यह गाई इसका सिक्वेंशल शिफ्ट गियर बॉक्स और इदर अजार लाइट का बटन है और यह गाड़ी का हौन और गाई यह आगे का बूट का लूप यहां पर आप सामान रख सकते हैं और यह ऐसे पुले गए यहां से पीछे की टेल लाइट का लूप और गाई यह इसका 216 सीजी का सिंगल सिलेंडर एंजन 9.7 किलोवाट की पावर है और 19.15 न्यूटर मेंटर का टॉर्क है इसकी मैक्स स्पीड लिमिट 70 किलोमेटर पर आर की है और गाई गाड़ी का विल बेस 1925 मम है इसका वाइट कलर और दो कलर्स भी अवेलबल हैं वह भी मैं दिखा देता हूं इसका रेड कलर पीछे से देख लिए और यह इसका ग्रीन कलर तो गाईज यह था मेरा रिव्यू ऑफ दौल न्यू तो थाओजन नाइटीन बजाज क्यूट का आपको यह गाड़ी कैसी लगी मुझे कमेट से बताईए देखने के लिए थैंक्स एंड बावाएं तो गई इसकी प्राइज है 350 ओन रोड लखन ओन रोड पानपूर न बताना भूल गया था आपको प्राइज इस